पितृपक्ष में रोजाना इन 5 स्थानों पर जलाए दीपक, पितरों के साथ मां लक्ष्मी भी होंगी प्रसन्न। पितृपक्ष का आरंभ हो चुका है। आश्विन मास के पितृपक्ष में लोग अपने पूर्वजों के लिए तर्पण करते हैं और उनके नाम से श्राद्ध करके दान पुण्य करते हैं। माना जाता है कि पितृपक्ष के 15 दिन हमारे पूर्वज धरती पर आते हैं और संतान को खुशहाली के साथ जीवन बिताने का आशीर्वाद देकर सर्वपितृ अमावस्या के दिन वापस चले जाते हैं। अपने पूर्वजों की याद में पितृपक्ष के दौरान हम कई कार्य करते हैं। इस दौरान पितरों का तर्पण करना, उनके निमित्त दान करना, उनका ध्यान करना बेहद शुभ माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार पितृपक्ष में अगर हम अपने पूर्वजों को प्रसन्न कर लें तो जीवन की कई समस्याओं से हमको छुटकारा मिल जाता है। साथ ही पितृदोष से भी मुक्ति मिलती है। आप इस दौरान न केवल दान पुण्य करके बल्कि कुछ विशेष स्थानों पर दीपक जलाकर भी पितरों का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। पितृपक्ष के 15 दिनों में पितरों को सच्चे मन से याद करते हुए हम यदि रोजाना घर के इन स्थानों पर दीपक जलाएं तो ऐसा करने से हमें उनका आशीर्वाद मिलता है और मां लक्ष्मी भी प्रसन्न होकर हमारे घर में वास करती हैं। पितृपक्ष में पितरों को प्रसन्न करने के लिए दीपक के चमत्कारी उपाय बहुत ही प्रभावशाली माने जाते हैं। अगले 15 दिन तक रोजाना इन स्थानों पर दीपक जलाने से आपको जल्द ही इसके शुभ प्रभाव दिखने लगेंगे। न सिर्फ आपके पूर्वज आपसे प्रसन्न होंगे बल्कि आपको मां लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त होगी। मां लक्ष्मी ऐसे लोगों से बेहद प्रसन्न होती हैं जो अपने बुजुर्गों की सेवा करते हैं और मरने के बाद उनके नाम से दान पुण्य आदि करते हैं। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। ऐसे में आइए जानते हैं कि पितृपक्ष के दौरान किन-किन जगहों पर दीपक जलाने से पितर प्रसन्न होते हैं। एक, वास्तु में दक्षिण दिशा को पितरों की दिशा माना गया है। दक्षिण दिशा में पितरों का वास होता है, इसलिए पितृपक्ष के 15 दिनों में रोजाना इस दिशा में चौमुखी दीपक जलाना चाहिए। इससे पितृ प्रसन्न होते हैं और पितृ दोष से मुक्ति मिलती है। ध्यान रखें कि इस दिशा में सरसों के तेल का दीपक ही जलाना सबसे उचित माना जाता है।
दक्षिण दिशा को यमराज की दिशा माना जाता है, इसलिए इस दिशा में सरसों का तेल दीपक जलाने का खास महत्व माना गया है। मान्यता है कि इस दिशा में दीपक जलाकर रखने से पूर्वजों की राह रोशन होती है और उनके मार्ग में कोई बाधा नहीं आती। दो घर के मुख्य द्वार पर दीपक जलाकर रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। पितृपक्ष में इस स्थान पर शाम के समय दीपक जलाकर रखने से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। साथ ही पितृ प्रसन्न होकर आपको सदैव सुखी और संपन्न रहने का आशीर्वाद देते हैं। मुख्य द्वार से मां लक्ष्मी का भी प्रवेश होता है, इसलिए पितृपक्ष के दौरान इस स्थान को साफ सुथरा और रोशन रखना चाहिए। ऐसा करने से मां लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होती हैं। तीन पितृपक्ष में रोजाना शाम के वक्त पीपल के पेड़ के नीचे दीपक में काले तिल डालकर सरसों के तेल का दीपक जलाएं। पीपल के पेड़ पर देवी देवताओं के साथ ही पितरों का भी वास होता है, इसलिए पितृपक्ष में रोजाना यहाँ दीपक जलाकर रखने से पूर्वजों का आशीर्वाद आपको मिलता है। पीपल के पेड़ पर दीपक जलाने से मां लक्ष्मी भी आपसे प्रसन्न होती हैं और आपके घर में वास करती हैं। चार घर में जिस स्थान पर आपने अपने पितरों की तस्वीर लगा रखी हो उस स्थान पर आपको दीपक जरूर जलाना चाहिए। अगर आपके घर में पितरों की तस्वीरों के नीचे दीपक जलाकर रखने की व्यवस्था न हो तो आप अपने पूर्वजों की तस्वीर पर दिया उतारकर इस दीपक को दक्षिण दिशा में रख दें। इस उपाय को करने से आपके पितरों की कृपा सदैव आप पर बनी रहती है और आपके घर में कभी अन्न और धन की कमी नहीं रहती है। पांच पितृपक्ष के दौरान घर के ईशान कोण में यानी कि अपने घर के उत्तर पूर्व कोने में गाय के घी का दीपक जलाने से भी मां लक्ष्मी की कृपा बरसती है। इस उपाय को पूरे पंद्रह दिन लगातार करने से आपके घर में सुख और सुविधाएं बढ़ने के साथ ही जीवन में सुकून शांति स्थापित होती है। छह किचन में पीने के पानी के पास दीपक जलाएं। शाम के समय किचन में पीने के पानी के पास दीपक जलाने से पितरों का आशीर्वाद मिलता है और आपके घर में उनकी कृपा आती है। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा दोस्तों।